bitcoin के प्राइस में लास्ट टू थ्री डेज से काफ़ी तेज गिरावट हमें देखने को मिली है, जिसके बाद 19,500 के प्राइस लेवल को टच करने के बाद bitcoin के प्राइस में हज़ार पॉइंट्स की रिकवरी देखने को मिली है और अभी bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है दोस्तों 20,500 डॉलर के around. Crypto global market cap अभी भी वन बिलियन डॉलर के नीचे बनी हुई है और crypto fear and greed index 27 के लेवल पर है। bitcoin में रिकवरी के साथ साथ ओल्टकॉइन में भी हमें रिकवरी देखने को मिल रही है। bitcoin में अब नेक्स्ट मूव क्या होगा इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे और लास्ट में बात करेंगे crypto से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ की। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। bitcoin के डेली चार्ट को देखें तो दोस्तों बीरिश फ्लैग पैटर्न के ब्रेक होने के बाद एक शार्प गिरावट आएगी, इसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में बात की थी और वैसे ही हमें bitcoin के प्राइस चार्ट पर देखने को मिला है। 17,500 के प्राइस को टच करने के बाद से ही bitcoin का प्राइस एक बीरिश फ्लैग पैटर्न में ट्रेड कर रहा था, जिसके बाद bitcoin ने अब इसको नीचे की साइड ब्रेक कर दिया है और अभी जो रिकवरी आई है उसका सिंपल सा लॉजिक है, bitcoin इसे रीटेस्ट करने के लिए गया है। ऐसे में आप bitcoin से कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करिए। bitcoin में जो ये बियर रन चल रहा है उसे ऑलमोस्ट वन ईयर होने वाला है। लास्ट ईयर नवंबर में bitcoin ने अपने ऑल टाइम हाई 69,000 डॉलर को टच किया था। उसके बाद से कंटिन्यू bitcoin में गिरावट चल रही है, जिस वजह से bitcoin का ओवरऑल चार्ट अभी भी नेगेटिव बना हुआ है। इसलिए दोस्तों कम से कम बाइंग पोजीशन बना के रखिए crypto में और हो सके तो एक या दो वीक के लिए crypto को बस वॉच करिए, क्योंकि मार्केट में अभी काफ़ी उठापटक चल रही है। अब बात करते हैं bitcoin के next support and resistance level की। सपोर्ट की बात करें तो दोस्तों उन्नीस हज़ार डॉलर की प्राइस रेंज bitcoin के लिए नेक्स्ट सपोर्ट है, जिसे bitcoin ने अभी तक होल्ड करके रखा हुआ है। और ये लेवल इसलिए भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जब bitcoin में प्रीवियसली बुल रन आया था तब 19,000 के अराउंड ही btc ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था, जिसके बाद bitcoin में 85% तक का करेक्शन देखने को मिला था। इसलिए 19,000 का जो लेवल है दोस्तों वो bitcoin के लिए एक हिस्टोरिकल सपोर्ट लेवल है। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल की। 50 day and 100 day moving average bitcoin के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहे हैं। जब तक 50 day, 100 day and 200 day moving average break नहीं हो जाते तब तक bitcoin में बुल रन का स्टार्ट होना बहुत मुश्किल है। ये था दोस्तों bitcoin का चार्ट एनालिसिस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। अब बात करते हैं दोस्तों crypto से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ की। फर्स्ट न्यूज़ है दोस्तों एनएफटीज को लेकर। OpenSea turn into NFT ghost town after volume plunge 109% इन 90 डेज। crypto की ही तरह एनएफटी मार्केट में भी तेज गिरावट चल रही है, जिस वजह से ओपनसी एनएफटी मार्केट प्लेस के ट्रेडिंग वॉल्यूम में 99% तक की गिरावट आ चुकी है 90 दिनों में। 1 मई को ओपनसी पर रिकॉर्ड वॉल्यूम हुआ था 406 मिलियन डॉलर के अराउंड का, और अगस्त एंड तक आते आते ये बस 5 मिलियन तक का रह गया है, जिस वजह से ओपनसी को एनएफटी गोस्ट टाउन कहा जा रहा है। इसके साथ ही world famous NFT collection Bored Ape Yacht Club के प्राइस में भी 53% तक की गिरावट आ चुकी है। 1 मई को बोर्ड एप एनएफटी के फ्लोर प्राइस था 153.7 इथेरियम और अब ये 72.5 इथेरियम रह गया है। crypto के साथ साथ एनएफटीज का भी बुरा टाइम चल रहा है दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों इथेरियम से related. Ethereum scaling network Arbitrum set for major upgrade on August 31। 31 अगस्त को दोस्तों इथेरियम ब्लॉकचेन के लिए एक और मेजर अपग्रेड होने वाला है, जिसे नाइट्रो अपग्रेड कहा जा रहा है। इस वजह से इथेरियम के प्राइस में भी कल से 10% तक का राइज आ चुका है। नेक्स्ट एंड लास्ट न्यूज़ है दोस्तों, most of crypto is still junk and lack use cases. दोस्तों JP Morgan blockchain head Umar Farooq ने अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि मोस्ट ऑफ crypto अभी कबाड़ है और उनका कोई प्रैक्टिकल यूज़ नहीं है। इस तरह की स्टेटमेंट हमें टाइम टू टाइम देखने को मिलती रहती है। इसमें कोई डाउट नहीं है दोस्तों, आप मीम कॉइन्स का एग्जांपल ले सकते हो। मीम कॉइन्स का कोई प्रैक्टिकल यूज़ नहीं है, बट फिर भी इसमें कई सारे लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट की हुई है। और अभी मार्केट की गिरावट में सबसे ज़्यादा जो करेक्शन आया है वो मीम कॉइन्स में ही आया है दोस्तों। इसलिए जब भी crypto में इन्वेस्ट करे तो अच्छे से रिसर्च करके ही करे। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।